सिरल गुमे किसी के प्यार में सवी के संग रैगिंग हो रही है हलांकि सवी किसी की सुनने वाली तो है नहीं और वो सब को पलट पलट के जवाब दे रही है लेकिन दूरवा का फ्रेंड सवी के संग बत्तमीजी करता है, सवी को छूने की कोशिश करता है सवी इस पर काफी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और उसे खीच कर एक थपड लगाती है इस पर सवी के क्लासमेट काफी ज़्यादा नराज हो जाते हैं और सवी को उठा कर एक अंधेरे कमरे में बंद कर देते हैं उसे कमरे में बंद करने के बाद वो लोग वहां से चले जाते हैं और सभी वहां से बच निकलने की पूरी कोशिश करती है वो AC के वेंट से बाहर निकलना चाहती है लेकिन वो गिर जाती है और उसे काफी चोट लग जाती है सवी को कोई बचाने ना पाए इस बात का भी उसके क्लास्रूमेट पूरा इंदिजाम करते हैं उसके चौकीदार को डरा देते हैं कि उन्हें उस कमरे से किसी भूत की आवास सुनाई पड़ रही है तो चौकीदार रात में उस कमरे को चेक करने के लिए भी नहीं जाता है इस तरह सवी उसी क्लास्रूम में पसी रह जाती है रात में हरेडी परिशान हो जाती है सवी के ना लोटने से वो अपने पती किरन से कहती है कि उन्हें सवी को ढूनने चलना चाहिए जिस पर किरन पहले पहल तो मना कर देता है लेकिन हरेडी के बार बार जित करने पर फाइनली वो लोग सवी के कॉलेश पहुंसते हैं कॉलेश में सवी की हारत बहुत जादा खराब हो गई है उसके क्लासमेट्स ने उसका बैग भी छीन लिया है उसका मुबाइल भी उसके पास नहीं है और उसके पास बची आखरी पानी की बोटल भी खतम हो चुकी है हरेडी और उसके पती कॉलेश पहुंसते हैं और कॉलेश के चौकीदार से बार बार इंसिस करते हैं कि सवी कहीं न कहीं कॉलेश में ही मौजूद है उनके बार-बार इंसिस करने की वज़े से चौकीदार को इशान को बुलाना पढ़ता है इशान कॉलेज पहुंसता है और सवी को पूरे कॉलेज में धून कर जा रहा होता है तब ही एक क्लासरूम से उसे सवी के चिलाने की आवास सुनाई पढ़ती है सवी काफी बदहवास है और इशान जैसे ही उस क्लासरूम को खोलता है इशान को देखकर सवी की जान में जान आती है और वो भाग कर इशान के गले लग जाती है सवी को इस हालत में देखकर इशान भी हक्का बक्का रह जाता है उसे समझ में नहीं आता कि सभी को इस तरह से कॉलेज में किस ने बंद किया इसके बाद इशान के दिल में सभी के लिए थोड़ी हमदर्दी तो पैदा हो जाएगी कि सभी के संग इस तरह से उसके कॉलेज में दुर्वेवार हो रहा है इशान अपनी बहनों को इस रेगिंग की क्या सजा देगा ये जानने के लिए हमारे चैनल पर बने रही है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए